आज की इस वीडियो में हम बायापसी के बारे में बात करने वाले हैं हम जानेंगे बायापसी क्या होती है, यह कैसे की जाती है और कैसे हम इसकी रिपोर्ट को रीट करते हैं तो हमारे सामने इसकी कुछ रिपोर्ट है लेकिन रिपोर्ट को देखने से पहले हम बायापसी के बारे में जान लेते हैं कि बायापसी कैसे की जाती है दीकि बायापसी दो वर्ड से मिलकर बना होता है बायो प्लस आपसिस यहाँ पर बायो का मतलब है लाइफ और आपसिस का मतलब है वीजन यानि कि यहाँ पर हमारे body के किसी living tissue को examine किया जाता है तो इसमें क्या करते हैं इसमें हमारे जिस body के organ में problem होती है तो वहाँ से एक छोटा सा tissue को काट लेते हैं और उसे lab में भेजते हैं देन वहाँ पर उसका examine किया जाता है कि उसमें क्या problem है अब हम जान लेते हैं कि डॉक्टर्स आपको बयापसी कराने के लिए कब बोलते हैं या फिर बयापसी किस-किस कंडिशन में करा जाती है तो यहाँ पर पहली कंडिशन है एनी लेजन डैट प्रसिस्ट फोर मोर देन टू विक्स विद नो अपरेंट इटिलोजिक बेसिस यानि कि कोई भी ऐसा लेजन हो लेजन का मतलब होता है एनी एबनॉर्मल्टी हमारी बोडी में कोई भी ऐसी एबनॉर्मल्टी हो जो कि दो हफते से जादा हो और उसका कोई भी इटिलोजिकल कोज ना हो यानि कि हमें पता ना चल रहा हो कि ये किस वज़ास से हुआ है तो इस condition में बायापसी कराई जाती है इसका दूसरा कारण है इनी इंफ्लामेटरी लेसन डेट डेस नोट रेस्पॉंड टू लोकल ट्रिटमेंट आफ्टर 10 टू 14 डेस यानि कि कोई भी ऐसा इंफ्लामेटरी लेसन हो यानि कि कोई भी ऐसी अब्नॉर्मल्टी हो जो कि 10 से 14 दिन में ठीक ना हो रही हो यानि कि हम उसका ट्र Tall कर रहे हो उसके बाप जूद भी वह थीक ना हो रही हो तब भी डौक्टर्चस आपको baapsi कराने के लिए बॊल सकते हैं जान लेते हैं कि baapsi कितने टाप की होती है यासे कि excisional baapsi, incisional baapsi, panch baapsi, frank Roujan section baapsi, exfoliative cytology, baapsi, f маш baapsi लेकिन इन mêmes सरह हमें केवल तीन ऐसी baapsi हैं जिनकी बहुत ही जरूरत होती है जैसे कि एकसिजनल बापसी, इनसिजनल बापसी and FNAC तो इस वीडियो में हम इन तिनों के बारे में ही बात करेंगे तो पहला है यहाँ पर एकसिजनल बापसी देखिए यहाँ पर है एकसिजन means पूरे टिशू को बाहर निकाल देना तो इसमें पूरे टिशू या फिर जो डैमेज होता है उसे पूरे को ही बाहर निकाल देते हैं तो इससे दो फायदे होते हैं पहला एक तो हमें यह पता चल जाता है कि उसमें क्या चेंज़े हुए है या फिर उसमें कौन सी प्रॉब्लम है और दूसरा जो हमारा कोस था या फिर जो हमारी बिमारी थी वो पूरी की पूरी बाहर निकल जाती है लेकिन इसकी कुछ कंडिशन होती है यह हम केवल ऐसे टिशू में या फिर ऐसे टिमर में करते हैं जो कि दो सैंटीमीटर से कम होता है यदि 2 cm से कोई भी टिशू कम होता है तो हम उसे पूरा का पूरा बहार निकाल देते हैं मेंस इसमें diagnostic and therapeutic दोनों ही फायदे हो जाते हैं यानि कि बीमारी का पता भी चल जाता है और यहाँ पर उसका इलाज भी हो जाता है तो इसलिए हमें अलग से फिर कोई surgery नहीं करनी पड़ती लेकिन इसकी condition यह है कि जो lesson है वो 2 cm से छोटा होना चाहिए तो यहाँ पर हमने इसकी एक image भी लगाई है मान लीजी यह कोई tumor है या फिर कोई भी damage है तो हम इसे पूरा का पूरा cut कर लेते हैं और इसे पूरे को बहार निकाल देते हैं इस हिस्से को हम यहाँ पर सिल देते हैं इससे हमारा पूरा का पूरा जो damage होता है वो पूरा बहार आ जाता है तो यहाँ पर हम इस diagram से इसे और अच्छे समझ सकते हैं देखिए एक skin lesson है तो हम इसे पूरा का पूरा इस तरह से काट कर बाहर निकाल देते हैं बस ये 2 cm से छोटा होना चाहिए तो ऐसा हम एक सिजनल बापसी में करते हैं देन इसके बाद है इन सिजनल बापसी तो इसमें हम क्या करते हैं इसमें हम एक छोटा सा पार्ट ही निकालना होता है जब भी कोई ग्रोथ या फिर कोई ट्यूमर दो सेंटीमीटर से जादा बड़ा होता है तो उस समय हम इंसीजनल बैप्सी करते हैं और उसका एक छोटा सा पार्ट बहार निकाल लेते हैं देन उसे लेब में भेज देते हैं तो देखिए आप माल लीजी ये कोई ट्यूमर है या फिर कोई लेसन है तो हम इसका छोटा सा पार्ट ही बहार निकालते हैं तो इसे हम इंसीजनल बैप्सी कहते हैं देन इसकी बाद है फाय निडल एस्पारेशन साइटलोजी याने कि FNAC तो ये कम इंवैजिव होता है क्योंकि इसमें हम निडल का यूज करके या फिर इंजक्शन का यूज करके डैमेज टिशू को बाहर निकाल लेते हैं तो इसे हम अपने बोड़ी के सुपरफिशल एरिया में यूज करते हैं जैसे कि breast, thyroid and lymph node और देखिए FNAC एक quick method होता है और इसमें patient को ज़्यादा problem नहीं होती है तो इसे समझाने के लिए यहाँ पर हमने एक diagram भी लगाया हुआ है हम इस तरह से syringe को insert करते हैं देन उसके उपर एक ultrasound transducer को रखते हैं जिसके द्वारा हम देखते हैं कि हम सिरिंज को कहाँ पर insert करना है और अंदर से हम tissue को बाहर निकाल लेते हैं इस diagram में breast का FNAC दिखाया हुआ है कि breast का FNAC कैसे करते हैं देखिए इस तरह से syringe को insert करते हैं और जो damage tissue होता है उसे इस तरह से बाहर निकाल लेते हैं और उसे glass पे रखकर lab में examination के लिए भेज़ देते हैं जब यह sample lab में पहुँच जाता है तो वहाँ पर technician को इसकी final report बनाने के लिए कई सारे process करने पड़ते हैं इसलिए हमें इसकी report मिलने में दो से तीन दिन कभी कभी 5-6 दिन भी लग जाता है साथ में हम यह भी जाल लेते हैं कि बाइपसी के दुरान क्या-क्या complication या फिर क्या-क्या खत्रे हो सकते हैं तो पहला है यहाँ पर spreading यानि कि जो आपका infection है वो एक जगा से दूसरी जगा फैल सकता है यानि कि bleeding हो सकती है infection हो सकता है wounding of cancer tissue यानि कि जो cancer tissue है उसमें चोट लग सकती है या फिर operative trauma यानि कि operation के दुरान या फिर procedure के दुरान कोई चोट लग सकती है तो यहाँ पर हमारे पास में कुछ reports भी है तो उन्हें भी हम देख लेते हैं हमारे पास पहली report है left breast lung की बापसी report तो यहाँ पर दिया हुआ है बापसी is suggestive of carcinoma carcinoma means होता है cancer means इस lady को breast cancer हो चुका है देन यहाँ पर दूसरी report है incisional बापसी की तो यहाँ पर दिया हुआ है malignant neoplasm favoring high grade adenocarcinoma right parotid gland यानि कि इसके right parotid gland में adenocarcinoma है adenom means gland carcinoma means cancer यानि कि gland का cancer यानि कि इनकी right parotid gland में cancer हो चुका है अगली report हमारे पास FNAC की है means fine needle aspiration cytolozy तो यह है FNAC lump at right breast fibroadenoma no evidence of malignancy यहाँ पर malignancy का कोई भी evidence नहीं है malignancy का मतलब होता है cancer यानि कि यहाँ पर cancer cell नहीं है यहाँ पर है fibroadenoma means non cancer tumor तो यहाँ पर simple सा एक breast tumor हो चुका है अगली report में दिया है suggestive of ductal carcinoma ductal means होता है milk duct यानि कि जो milky duct होती है उसमें carcinoma हो चुका है carcinoma means cancer यानि कि milk duct का इने cancer हो चुका है तो इस तरह से हम biopsy की report को read कर सकते है यहाँ पर हमारी video खतम होती है और यदि आप channel पर नए है तो channel को subscribe कर ले जिससे आगे भी आपको हमारी videos के notification मिलते रहे है थह भर कित सकते है